नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनुश्री मिश्रा है। Adarsh IAS Academy की तरफ से और मेरी तरफ से आपको होली की हार्दिक शुभकामनाएं। हम लोग पढ़ रहे हैं सामान्य हिंदी, जिसमें से मैंने आपके दो चैप्टर पूरे पूरे कंप्लीट करा दिए हैं। आज हम लोग वर्णमाला से रिलेटेड उदाहरण करेंगे। I hope कि आपको वीडियो पसंद आ रहे होंगे और यूज़फुल भी लग रहे होंगे। ये वीडियो जो है आपके किसी एक पर्टिकुलर पेपर के नहीं है, इसमें आपके बीएड, आपका जो यूपी टेट है, MPTET, रीट, एसआई, जितने भी पेपर में आपकी हिंदी पूछी जाती है सबसे रिलेटेड है। तो गाइज़ वीडियो को सही से देखिएगा। और आज का वीडियो इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि अगर आप हिंदी में रुचि नहीं रखते हैं या अगर आपको मेरे वीडियो स्टार्टिंग में पसंद नहीं आ रहे हैं तो ये एग्जाम्पल देखने के बाद आपको ऐसा लगेगा कि ये मेरे जो वीडियो मैंने आपके लिए बनाए हैं ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने वही क्वेश्चन लिए हैं, मैंने वही समझाने की कोशिश करी है जो आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो गाइज़ आप तैयार रहिए और हम लोग एग्जाम्पल करेंगे। कुछ इसमें कुल इसमें 88 या एग्जाम्पल हैं, तो इतने एग्जाम्पल अगर हम कर लेते हैं हर एक चैप्टर के तो मेरे पेपर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सफिशियंट भी है। अब हम बात करते हैं एग्जाम्पल की, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से ओष्ठ ध्वनि की क्या है, मतलब कि इन सब में से मैंने आपको बताया था कि उच्चारण के आधार पर ध्वनियाँ कैसे बांटी जाती हैं, ये मैंने आपको बताया था उच्चारण का स्थान। तो मैंने आपको बताया था ओष्ठ की ध्वनि, ओष्ठ की ध्वनि में आप लिखते हैं उ और बड़ा उ, और उसके साथ बताया था आपको पावर्ग। क्या बताया था उसके साथ आपको? पावर्ग। तो पावर्ग का जो हमारा दूसरा है, पा वर्ग जो है हमारा, उसका दूसरा क्या है? पा, फा, बा और भा, ठीक है। तो ये है, तो इसमें क्या है हमारा पा, ये जो हमारा फा है ये सेकंड में है और इसका उच्चारण क्या है स्थान, इसका उच्चारण स्थान है हमारा ओष्ठ, इसका उच्चारण स्थान क्या है हमारा ओष्ठ वर्ग है। तो I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि जो हमारा ओष्ठ ध्वनि है ये किससे निकलता है आपका फा से, मतलब फा की जो ओष्ठ ध्वनि है वो क्या है हमारी, हमारी ओष्ठ ध्वनि है। अब हम आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड में, इसके जो हमारे सीरियल नंबर है वो थोड़े से गलत लिख दिए मैंने। अब हम लोग बात करते हैं अगर वॉवेल की, तो वॉवेल क्या है, बहुत ज़्यादा सरल है। वॉवेल हमारे क्या होते हैं स्वर, और कॉन्सोनेंट हमारे क्या होते हैं व्यंजन होते हैं, ठीक है। वर्ड हमारा क्या होता है अक्षर होता है। अब अगर हम बात करें छठे नंबर पे, तो क्या लिखा है, जिन शब्दों के अंत में आ आता है उनको क्या कहते हैं, जिन शब्दों के अंत में आ आता है उनको क्या कहते हैं, तो उनको कहते हैं हम लोग अकारांत। क्या कहते हैं उनको हम लोग अकारांत कहते हैं। क्यों? अयोगवाह वर्ण क्या होते हैं, अयोगवाह में आपका आता है अंग और आहा। अयोगवाह में आपका क्या आता है अंग और आहा। अगर हम अनुस्वार के बारे में बात करें तो हमारा अनुस्वार क्या होता है, ये क्या आता है अनुस्वार को ये कहते हैं। अंतस्थ व्यंजन के बारे में बात करें तो हमारा या, रा, ला, और वा, ये हमारे क्या होते हैं? अंतस्थ व्यंजन। तो जब आपको ये पता होगा कि अयोगवाह को क्या कहते हैं, अंतस्थ व्यंजन को क्या कहते हैं, अनुस्वार को क्या कहते हैं, अकारांत को क्या कहते हैं, तब आपको समझ में आ जाएगा। देखिए जो हमारे ये फोर चार ऑप्शन वाले क्वेश्चन होते हैं, इनको सबसे ज़्यादा करने का तरीका ये होता है कि आप उन चारों को पढ़ें और फिर उसमें से एक एक को एलिमिनेट करते जाएं, मतलब एक एक को हटाते जाएं। जैसे मैं छठे नंबर को ही ले लूँ, लिखा हुआ है कि जिन शब्दों में आ का उच्चारण स्थान आता है क्या कहते हैं। सपोज that, मतलब कि ऐसा मानिए कि हमें ये क्वेश्चन नहीं आता है। अब आप इसके एग्जाम्पल देखेंगे और एग्जाम्पल में आप वो एग्जाम्पल हटाते जाएंगे जो इसमें नहीं है। अगर हम बात करें सबसे पहले अनुस्वार को, तो अनुस्वार हमें ये पता है कि अनुस्वार हमारा ये होता है, ठीक है, तो ये ये बिल्कुल भी नहीं है। अयोगवाह हमें पता है कि अंग और आहा होता है, ठीक है, अंग और आहा होता है, तो ये भी बिल्कुल नहीं है। अकारांत का मतलब हमें नहीं पता कि क्या होता है। अंतस्थ में क्या है कि या, रा, ला और वा होता है, तो ये सभी आपने हटा दिए, तो बचा कौन सा? अकारांत। तो अब हम लोग अकारांत पे टिक कर देंगे। अब इसमें बात करते हैं, लिखा है कौन स्वर नहीं है, क्या स्वर नहीं है, क्यों क्यों नहीं है? देखिए अ आ इ ई उ ऊ ए ऐ ओ औ री और अंग आहा, ये जो हमारे हैं इतने कितने हैं कुल स्वर हमारे ग्यारह हैं। ग्यारह में हमारे कभी क्या बा को पढ़ा है? बा तो हम लोग किसमें पढ़ते हैं? व्यंजन में पढ़ते हैं। बा का हम लोग उच्चारण स्थान किसमें पढ़ते हैं? व्यंजन में पढ़ते हैं। तो हम समझ गए कि हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। ठीक है गाइस, अब हम लोग बात करते हैं, लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण जो है वो घोष है। क्या क्या कौन सा वर्ण कौन सा है? घोष है। घोष का मतलब क्या है? जो वर्ण कंपन करते हैं। अघोष का मतलब क्या है? जो वर्ण कंपन नहीं करते। तो जो हमारा दा है, दा, दा से दवात, इसे हम लोग थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा। जो हमारा दा से दवात है ये क्या है? घोष है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए आगे पढ़ते हैं। लिखा हुआ है आपका नवे नंबर में कि लिखा है भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है, one of the most important. और मैंने अप-, अपने वीडियो में न जाने कितनी बार ये आपको एक क्वेश्चन कराया है और आप देख रहे होंगे कि बीएड में पूछा गया है। क्या लिखा है, भाषा की सबसे छोटी इकाई किसे कहते हैं? तो वो होती है हमारी अक्षर। अब हम आपको एक बार फिर से समझा दें कि भाषा की सबसे छोटी इकाई अक्षर कैसे होती है। तो जो हमारे अक्षर हैं, जैसे अक्षर हो गया आ, अक्षर हो गया का, अक्षर हो गया खा, अक्षर हो गया गा या ए, आए, तो ये हमारे क्या हैं सभी अक्षर। तो ये भी तो एक भाषा के ही हैं। अगर हम इनको एक मिला के लिख दें, अगर हम इन अक्षरों को मिलाकर एक शब्द बना दें, क्या बना दें? एक शब्द। जैसे हम लोग अक्षर को बना के लिख दें कमल, तो क्या ये अगर हम टुकड़े में गिने तो ये एक अक्षर है, और अगर हम एक ऐसे गिने तो ये क्या है? एक शब्द है। ये क्या है? एक शब्द है। तो ये सबसे क्या है? ये भाषा की सबसे छोटी इकाई है। ये क्या है? भाषा की सबसे छोटी इकाई है। और ये चीज़ इम्पॉर्टेंट है, आप इसे ध्यान रखिएगा। शब्द बिल्कुल नहीं है, स्वर बिल्कुल नहीं, मात्र हम स्वर को नहीं कह सकते। हम ऐसा नहीं कह सकते कि जो स्वर है हमारे वो भाषा की सबसे छोटी इकाई है, या हम ये नहीं कह सकते कि हमारे जो व्यंजन हैं ये हमारे भाषा की सबसे छोटी इकाई है, नहीं, क्योंकि स्वर और व्यंजन लगभग एक होते हैं, बस इसमें अ आ इ ई उ पढ़ते हैं और इसमें का खा गा घा पढ़ते हैं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब आगे बात करते हैं हम वर्णमाला किसे कहते हैं। वर्णमाला को हम क्या कह सकते हैं? मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में कि व्यवस्थित वर्ण समूह को क्या कहते हैं? व्यवस्थित वर्ण समूह को। देखिए वर्ण समूह को हम वर्णमाला नहीं कह सकते, क्योंकि मान लेते हैं यहाँ आ लिखा है, फिर आपका उ लिख दिया, फिर आपका बड़ा आ लिख दिया, फिर ई लिख दिया, फिर बड़ा उ लिख दिया, फिर ई लिख दिया। तो क्या इसको हम वर्णमाला कहेंगे? बिल्कुल नहीं कहेंगे। जब तक जब तक हम सही से आ, फिर बड़ा आ, फिर बड़ी ई, फिर सॉरी छोटी ई, फिर बड़ी ई, फिर उ, ऐसे करके सीरियल से नहीं लिखेंगे, फिर उसके बाद का खा गा घा को सीरियल से नहीं लिखेंगे, तब तक हम उसको वर्णमाला का औहदा नहीं दे सकते। तो क्या है, व्यवस्थित वर्णों का समूह क्या कहलाता है? आपका वर्णमाला कहलाता है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ये देखिए यूपी टीजीटी में पूछा गया है क्वेश्चन, इसे हल्के में मत लीजिए, इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करते हैं निम्नलिखित में से कंठ ध्वनियाँ कौन सी हैं, मतलब कि हम लोग कंठ से किसको बोलते हैं। तो बहुत इजी है, कंठ में हम सबसे पहले कंठ पढ़े थे, कंठ को हमने सबसे पहले पढ़ा था, और हमने क्या पढ़ा था कि जो हमारा आ है, बड़ा आ है और हमारा का वर्ग, ये क्या है? पूरा कंठ है। ये क्या है? पूरा हमारा कंठ है। तो हम क्या करेंगे, का और खा को क्या मान लेंगे, टिक कर देंगे, और ये हमारा क्वेश्चन सही हो जाएगा। अब हम लोग आगे पढ़ते हैं। आगे क्या लिखा हुआ है आपका, निम्नलिखित में से उच्चारण के आधार पर मूर्धन्य व्यंजन बताइए। मूर्धन्य मतलब जिन्हें हम मूर्धा के द्वारा बोलते हैं, किन्हें? जिन्हें हम मूर्धा के द्वारा बोलते हैं। तो आपको याद होगा मैंने आपको बताई थी ये वाली लाइन जो हमारी टाठा टाठा वाली लाइन है, टा ठा है ना, और ढा, ऐसे वाली जो हमारी लाइन है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, मूर्धन। क्योंकि हम लोग सीरियल से पढ़ते आ रहे थे तो हम लोग कंठ के बाद तालु और तालु के बाद मूर्धा पढ़ते हैं। और अब इसके बाद पढ़ते हैं हम लोग अल्प प्राण और महाप्राण। अल्प प्राण का मतलब ये था जिसमें हमारी वायु ध्वनियाँ जो हैं वो क्या है, वो उसमें कल्प कम निकलती हैं।
अल्प प्राण का मतलब क्या है? जिसमें हमारी वायु ध्वनियाँ जो है वो कम निकलती हैं। महाप्राण का मतलब क्या है? जिसमें हमारी जो वायु ध्वनियाँ है या हमारी जीवनदानी वायु है, ये ज़्यादा निकलती है।
तो का और खा एक दो ऐसे वर्ण हैं, मतलब कि है तो बहुत सारे, लेकिन हम लोग का और खा को ऐसे पढ़ेंगे क्योंकि हमने पढ़ा था किसी भी वर्ग का पहला और तीसरा अक्षर।
वर्ण क्योंकि
क्या किसी भी वर्ग का पहला और तीसरा अक्षर क्या होता है हमारा? अल्प प्राण होता है। तो ये क्या है हमारा? का और गा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब इसी तरह हम लोग चौथे उसके बारे में बात करें तो क्या लिखा है, निम्नलिखित में से नवीन विकास, नवीन विकसित ध्वनियाँ कौन सी हैं? नवीन विकसित ध्वनियाँ कौन कौन सी हैं? खा और गा। और नवीन विकसित के साथ साथ आप इसे ध्यान से देखें तो ये खा और गा, ठीक, इनके नीचे क्या लिखा है? हलंत लगा। ये क्या है? का। इनको हम लोग विदेशी वर्ण भी कहते हैं। इसमें आपका का भी आता है, इसमें आपका गा भी आता है और इसमें आपका फा भी आता है। ये सभी भी आते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन क्या दिया था? इसमें आपका ऑप्शन दिया था गा और खा और गा का। इसमें आपका ऑप्शन क्या दिया था? गा और खा का। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी कि हमारा पहला ऑप्शन सही है। देखिए, क्योंकि ये सब तो हैं बिल्कुल वैसे ही हैं, लेकिन इनमें क्या है आपका, देखिए नीचे बिंदी लगी हुई है कि खा के नीचे बिंदी और उसके बाद गा के नीचे बिंदी। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब पढ़ते हैं आगे। लिखा हुआ है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा घोष वर्ण है? क्या कौन सा घोष वर्ण है, मतलब जिसमें कंपन उत्पन्न होता है। अगर हम अघोष के बारे में बात कर लें तो इनमें कंपन उत्पन्न नहीं होता है। तो घोष वर्ण कौन सा है हमारा? माँ से मछली। इसको अगर हम बोलें, अगर हम इसे किसी बंद कमरे में अम करके बोले, माँ करके, तो इसकी क्या है, इसमें कंपन उत्पन्न होगा। अब अगर हम बात करें निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से एक वर्ण व्यंजन नहीं है। क्या है? व्यंजन नहीं है। तो आपको इसे अब ध्यान से देखना पड़ेगा। और हम जानते हैं कि हम उ, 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 ई, ए, ऐ, ओ का उ का किसमें पढ़ते हैं? स्वर में पढ़ते हैं। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए, मैं इसीलिए आपको समझाते चल रही हूँ, एक बार रिवीजन करते चल रही हूँ, जिसमें आपका इंटरेस्ट बना रहे। और आप भी अपना इंटरेस्ट दिखाने के लिए, आप मुझे मोटिवेट करने के लिए प्लीज़ चैनल में लाइक और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसे लग रहे हैं। अगर हम बात करते हैं निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि ओष्ठ की नहीं है, तो हम जानते हैं पा, फा, बा, भा और म, ये जो है हमारी ओष्ठ की नहीं है। तो हमारा पहला ऑप्शन जो है वो एलिमिनेट हो गया।
ठीक है, इस क्योंकि पा जो है ऑप्शन में है, मतलब कि ये जो हमारा पा है ये ओष्ठ की ध्वनि है और पूछा क्या जा रहा है नहीं है। अब उसके बाद हमारा क्या बा भी ऑप्शन एलिमिनेट हो गया, क्योंकि पाफा बा भा मा ये भी ऑप्शन एलिमिनेट हो गया, तो हमारा क्या बचा ता, क्योंकि ता जो है हम लोग ओष्ठ से नहीं बोलते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। लिखा हुआ है अठारह नंबर में आपका कि हिंदी भाषा में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी मानी गई है। देखिए हिंदी भाषा में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी मानी गई है, बावन। कितनी मानी गई है, बावन। ये मैंने सबसे पहले आपको क्वेश्चन कराया था इस वीडियो में। इस वीडियो का मतलब है कि ये जो वर्णमाला वाला टॉपिक है इसमें सबसे पहले वीडियो जो है उसमें मैंने कराया था। अब हम लोग बात कर रहे हैं नासिका से रिलेटेड कि हम लोगों को बोलने के लिए नासिका व्यंजन कौन से हैं, नासिक के व्यंजन कौन से हैं। तो आप मुझे बताइए कि क्या हम खटकोण वाली सा को नाक से बोलते हैं, क्या हम गा को नाक से बोलते हैं? बिल्कुल नहीं। क्या हम जा को नाक से बोलते हैं? लेकिन हम प्रत्येक वर्ग का, लेकिन हम प्रत्येक वर्ग का पांचवा अक्षर ना से बोलते हैं। और ये जो हमारा है ये क्या इस तरह बना हुआ है जो इसको, ये हमारा क्या है चा वर्ग का पांचवा अक्षर है, इसलिए हम इसको क्या कहेंगे, नासिक्य। अब हम बात करें बीसवें नंबर पे, तो लिखा है ए और ऐ वर्ण क्या कहलाते हैं। ए, ए और ऐ। अगर आपको ध्यान से याद होगा तो मैंने आपको बताया था कि कंठ और तालव्य क्या है, कंठ और तालव्य। और कैसे, क्योंकि ये आ और उ से, आ और से मिलकर बने होते हैं, क्योंकि जो हमारा कंठ है वो हमारा क्या हो गया, आ हो गया। I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। ये मैंने आपको सब पीछे वाले वीडियो में, पीछे वाले वीडियो में करा रखा है और बता भी रखा है सही से। अगर आपने वीडियो सही से देखा होगा तो आपको बिल्कुल डेफिनेटली मुझसे पहले कर रहे हो गया। निम्नलिखित में से किसे हिंदी का मानक वर्णमाला स्थान नहीं दिया गया है? ध्यान से देखिए, लिखा है वर्णमाला स्थान नहीं दिया गया। मैंने आपको बताया था ये, ठीक है, ये और उसके बाद आपका ये, ठीक है, फिर आपका ये, मतलब कि ये छतरी वाला छा, उसके बाद त्रा, फिर श्री और फिर यज्ञ वाला या। तो इन सबको क्या नहीं दिया गया है, मानक वर्ण, क्योंकि ये वर्ण कैसे होते हैं, ये होते हैं संयुक्त। इनको क्या कहते हैं, संयुक्त व्यंजन कहते हैं। इनको वर्णमाला में बिल्कुल भी नहीं रखा गया है। I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। तो इसमें क्या हो गया हमारा श्री, इसमें क्या हो गया हमारा, ये हमारा व्यंजन नहीं है, ये क्या है, संयुक्त व्यंजन है।
अब चलिए आगे बात करते हैं। लिखा है निम्नलिखित शब्दों में से किस शब्द के द्वित्व व्यंजन हैं? क्या है? द्वित्व व्यंजन। तो क्या दिल्ली, इसमें क्या हो जाएगा आपका, आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? दिल्ली। अब आगे बात करते हैं इसके बारे में। लिखा है शा, शा, शा और फिर ह। ये हमारे क्या है, अगर आप ध्यान से याद करें तो मैंने आपको बताया था इन्हें बोलने के लिए हमें अधिक ऊष्मा की आवश्यकता होगी, इसलिए क्या है ये ऊष्म संघर्षी व्यंजन है। क्योंकि शा देखिए चार प्र, तीन प्रकार के अब जब सा बोलेंगे तो एक अलग ही एनर्जी वेस्ट होगी और हमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा कि हम सही उच्चारण कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो ऐसे क्या हो जाएगा आप ये ऊष्म संघर्षी व्यंजन। अब आगे बात करते हैं, लिखा हुआ है ये, अभी इसके पहले मैंने बताया कि आपको ये जो है छतरी वाला अक्षरा, ये क्या है, एक प्रकार का संयुक्त व्यंजन है, अतः आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। इसके बाद करते हैं हिंदी कोश में जो हमारा छा वर्ण के बाद छा का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? क्या छा का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? इसका मतलब ये बोला गया है जो हमारा छा है इसको कैसे लिखा गया है, तो इसको का के साथ लिखा गया है। किसके साथ लिखा गया है? का के साथ। तो इस ये इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका का। I hope आपको ये चीज़ आगे होगी। और मैंने अपने जो हमारा वर्णमाला का सेकंड वीडियो है उसमें ही मैंने आपको इसके बारे में डाउट क्लियर किया है। आपने जितने अभी तक देखिए 26 क्वेश्चन किए हैं और आपको समझ में आ रहा होगा कि वीडियो इम्पोर्टेंट है या नहीं है। ठीक है गाइस, अब हम लोग आगे बात करते हैं। लिखा हुआ है ज्ञा से ज्ञानी, लिखा है ज्ञा से ज्ञानी वर्ण जो है किन वर्णों का संयोग बन से बनता है। मैंने आपको बताया था ना कि संयोग वाली चीज़ें बहुत पूछी जाती हैं। देखिए इसमें पूछा भी गया है कि जो हमारा ज्ञा से ज्ञानी है ये किसके संयोग से बनता है, तो ये हमारा जा और इसके नीचे हलंत और फिर इसके संयोग से बनता है। ठीक है गाइस, तो आपको ये चीज़ पता होगी क्योंकि आपने पीछे वाला वीडियो देखा है, और अगर नहीं देखा है तो हल्के में मत लीजिए, देखिए जाके। अब इसके बारे में बात करते हैं 27 नंबर के बारे में। लिखा है निम्नलिखित में से अघोष वर्ण कौन सा है? निम्नलिखित में से अघोष वर्ण का मतलब है जिनमें कंपन उत्पन्न नहीं होता है। तो किसमें कंपन उत्पन्न नहीं होता है? शा में। किसमें कंपन उत्पन्न नहीं होता है आपका? शा में उत्पन्न नहीं होता है। इसके बाद अगर हम लोग घा के बारे में बात करें तो आप जानते हैं का वर्ग की पूरी लाइन जो है हमारी ये कंठ से रिलेटेड है। तो का खा गा घा घा में आपका जब ये आता है तो ये भी आपका कंठ से रिलेटेड होगा, तो आपका कंठ वाला ऑप्शन बिल्कुल सही माना जाएगा। अब आगे बात करते हैं तो लिखा है निम्नलिखित में से संयुक्त व्यंजन कौन सा है? निम्नलिखित में से संयुक्त व्यंजन कौन सा है? तो आपका ये बिल्कुल नहीं है, मैंने बस आपको चार बताए हैं, एक तो ये, एक तो ये, फिर ये और फिर ये।
और तो इसमें से आपको कौन सा ऑप्शन मिल रहा है? ज्ञा से ज्ञानी वाला। अतः ज्ञा से ज्ञानी जो है हमारा क्या है? संयुक्त व्यंजन है। अब बात करते हैं निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण उच्चारण की दृष्टि से दांत से नहीं बोला जाता या दंत से नहीं बोला जाता है। तो अगर हम बात करें तो ना ना जो है हमारा ये प्रत्येक वर्ग का पांचवा अक्षर जो है वो नासिका से बोला जाता है, इसलिए हम बिल्कुल जान गए कि जो हमारा ना ऑप्शन है, सेकंड ऑप्शन है, ये बिल्कुल सही होगा। अब हम बात करते हैं कौन सा अमानक वर्ण है, क्या है, कौन सा अमानक वर्ण है। तो मैंने आपको कुछ इस तरह की आकृति बताई थी, इस तरह की आकृति मैंने बताई थी कि इसको अब हम लोग मान्यता नहीं देते हैं, मतलब अगर हम पढ़ें तो इस चीज़ को हम बिल्कुल नहीं मानते हैं और ये हमारा ये होता है, इसको अब हम लोग इस तरह लिखते हैं, ना कि कुछ इस तरह से, इस तरह से, ठीक है। तो ये कौन सा है हमारा अब अमानक वर्ण है और ये देखिए आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो गया। अब हम आगे बात करें थर्टी टू नंबर पे, तो ये आपका लिखा हुआ है, देखिए वही चीज़ें बार बार पूछी जाती हैं, इसीलिए मैं कह रही हूँ कि अगर आप एक विषय को दो महीने के लिए दें कि हम इसमें सिर्फ और सिर्फ इसी को पढ़ेंगे और इसका पूरा निचोड़ जानेंगे कि आखिर में क्या है, तो हम बहुत अच्छे लेवल की पढ़ाई कर सकते हैं। अब हम इसके बारे में बात करें तो ये किसके योग से बनता है, तो मैंने बताया था ये का और ये प्लस शा और प्लस आ के योग से बनता है। आई होप कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। चलिए अब बात करते हैं, अब बात करते हैं हिंदी वर्णमाला में कुल स्वरों की संख्या कितनी है। तो बिना आंख बंद करे आप ग्यारह टिक करके आएंगे, बिल्कुल भी गलत नहीं करेंगे। ये बेकार से क्वेश्चन आपको बिल्कुल गलत नहीं करने हैं। और देखिए सब UP TET, BEd entrance, BEd entrance में पूछे गए हैं एग्जाम्पल में, और जब मैंने दिया था बीएड का पेपर तब भी आए थे। इसके बाद बात करते हैं निम्नलिखित में से कौन सा स्वर नहीं है, कौन सा स्वर नहीं है। तो जाहिर सी बात है जा जो है हमारा क्या है, व्यंजन है। जा हमारा क्या है, व्यंजन है, तो ये क्या है, ये स्वर नहीं होगा। अब आगे बात करते हैं कौन सा टा वर्ग में नहीं आता है, तो इसके लिए आपको काखा गागा जो है हमारा इसको फिर से पढ़ना पड़ेगा। तो हमारा क्या नहीं आता है, टा ठा डा ढा अड़ा। क्या टाठा डा अड़ा में तो हमारा ये नहीं आता है, क्योंकि ये हमारा किस में आता है, ये हमारा का वर्ग में आता है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। फिर लिखा हुआ है कि हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी है, तो हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या है thirty three. Sorry guys, Hindi वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी है आपकी, थर्टी थ्री है।
याद रखिएगा, क्योंकि देखिए सब बत्तीस, चौंतीस, तैंतीस, पैंतीस करके एग्जाम्पल दिए तो थोड़ा सा हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, जैसे मैं भी हो गई वैसे ही हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आप उसे सही से ध्यान से पढ़िएगा। अब अगर हम आगे बात करें तो लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा पश्च स्वर नहीं है, मतलब कौन सा पीछे से नहीं बोला जाता। मैंने आपको पढ़ाया था अग्र स्वर, मध्य स्वर और फिर हम पढ़ाए थे पश्च स्वर के बारे में, तो इनको मैंने आपको पढ़ाया था और इसमें मैंने बताया था कि कौन से वर्ण जो हमारे मुंह के आगे से बोले जाते हैं या जीभ में पीछे से बोले जाते हैं या फिर एकदम पीछे से आते हैं। तो क्या है जो हमारा आ है, क्या हमारा जो आ है ये एक ऐसा है जो कि कंठ से, जो कि अंदर से आता है। आ ऐसे अगर हम बोलें तो हमें लगता है कि जो आ की ध्वनि है ये अंदर से आ रही है, इसलिए हमारा पहला ऑप्शन एकदम सही होगा। अगर अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं खड़ी पाई वाले व्यंजनों को संयुक्त रूप में कैसे बनाया जाता है। खड़ी पाई वाले व्यंजनों को संयुक्त रूप में कैसे बनाया जाता है, तो इसका मतलब है खड़ी चौपाई को हटाकर। क्या है? खड़ी चौपाई को हटाकर। ये दूसरे उससे रिलेटेड है। अब अगर हम आगे बात करें तो लिखा है विसर्ग से बना शब्द कौन सा है। क्या विसर्ग से बना शब्द कौन सा है, मतलब कि विसर्ग लगाकर, ये जो हमारे क्या होते हैं विसर्ग, इनको लगाकर, तो ये तो सिर्फ इसमें ही लगा है बी ऑप्शन में, ये तो बहुत इजी है, तो ये हमारा ऑप्शन सही होगा। अब चालीस नंबर में बात करते हैं, इनमें से कौन सा सुवर्ण स्वर नहीं, स्वर है, स्वर है के बारे में बात करें तो हमारा जो ए है बस यही स्वर है। देखिए री लिखा तो है ये, लेकिन ये हमारा स्वर नहीं है, ये गलती मत करिएगा। हमारी जो ऐसे करके री लिखी जाती है ये हमारी होती है स्वर, ये नहीं होती है, तो हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब अगर हम आगे बारे में बात करें तो आपका आता है चालीस नंबर, कौन सा चालीस नंबर आता है, इकतालीस नंबर आता है। लिखा है निम्नलिखित में से अंतस्थ व्यंजन कौन से हैं। अंतस्थ व्यंजन में आपको कौन सा होगा, अंतस्थ व्यंजन में आपका होगा या। क्या होगा अंतस्थ व्यंजन में? या, या रा ला वा। कौन सा? या रा ला वा। जैसे बताया था इनको बोलने के लिए कुछ अंदर से आवाज आती है, या रा ला वा, तो ये हम इसमें क्या हो गया हमारा बी ऑप्शन एकदम सही हो गया। अब बात करते हैं बाईस नंबर में, इनमें से ओ का, किसका? ओ, ओ का उच्चारण स्थल कौन सा है? ओ का उच्चारण स्थल कौन सा है? ओ, ओ के बारे में अगर हम बात करें तो ये कंठ से, क्योंकि आ और फिर देखिए ओ जो है ओ, ये हमारा आ धन उ से मिलके बना होता है। तो ये जो आ है हमारा कंठ से बोला गया है और जो उ है हमारा ओष्ठ से बोला गया, तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? कंठोस्थ। क्या इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका कंठोस्थ। अब उसके बारे में बात करें कि चा और छा, चा और छा वर्ण का उच्चारण स्थल कौन सा है? तो चा और छा के बारे में बात करें तो हम जानते हैं कि चा और छा जो हैं ये दोनों ही हमारे चा वर्ग के हैं और हमने कल पढ़ा था कंठ के बाद तालु, कंठ के बाद क्या पढ़ा था? तालु, फिर हमने पढ़ा था मूर्धा। तो इसमें आपका ऑप्शन हो जाएगा तालु। ठीक है, अब इसके बारे में आगे बात करें तो मैंने अभी आपको बताया है अपने वीडियो में कि का, गा, खा, ये, गा, गा, जा, ठीक है, और उसके बाद आपका फा। तो ये सभी क्या हैं? ये आपके विदेशी व्यंजन हैं। क्या है? विदेशी ध्वनियाँ हैं। तो इनको क्या, इनको हम लोग क्या कहते हैं? इनको हम लोग कहते हैं अरबी और फारसी ध्वनियाँ। क्या कहते हैं इनको? अरबी और फारसी, मतलब इनको हिंदी में मान्यता नहीं दी गई है। अब हम लोग आगे बात करते हैं। आगे लिखा हुआ है तालत्व व्यंजन कौन से हैं। ठीक है, तालत्व व्यंजन कौन से हैं? तो हमने कल आपको बताया था तालत्व व्यंजन के बारे में कि कंठ और उसके बाद देखिए जैसे कि आपने इसमें पढ़ा अभी, ये देखिए कि हमने कंठ के बाद कल पढ़ा था तालु, कंठ के बाद हमने क्या पढ़ा था? तालु पढ़ा था। तो उसी के आधार पर तालत्व व्यंजन पूछ रहे हैं, वही एग्जाम्पल बार बार आते हैं पेपर में और देखिए बीएड में पूछा भी गया। अब इसमें कोई झूठ तो लिखा नहीं गया होगा ना। तो तालत्व व्यंजन में आपका आ जाता है चा, चा वर्ग वाली लाइन, और उसके साथ आपका आ जाता है ई और बड़ी। ये आपके क्या है? तालत्व सकार, मतलब कि इनका उच्चारण स्थान क्या है? तालु। अब हम लोग आगे बात करते हैं। लिखा हुआ है कौन सा वर्ण घोष नहीं है। तो घोष वर्ण वे होते हैं जिनमें ध्वनि कंपन उत्पन्न होता है, ठीक है, जिनको बोलने पर कंपन उत्पन्न होता है। तो ये कौन से हो गए? ता। कौन सा हो गया? ता वर्ण हो गया। अब हम लोग आगे बात करें तो लिखा हुआ है किस शब्द में री स्वर नहीं है। क्या? किस शब्द में री स्वर नहीं है? तो जाहिर सी बात है, देखिए री का एक, री की मात्रा ऐसे लगती है, जैसे ऐसे लगती है। तो इसमें देखिए लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ है कृपा, दृष्टि, कृष्ण। तो आज जो है, आज इसमें क्या आपको री स्वर दिखाई दे रही है? हमें तो नहीं दिखाई दे रही। तो ये हमारा ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। अब चलिए बात करते हैं आगे। लिखा हुआ है किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है। किन, कभी-कभी ऐसे पेपर में भी क्वेश्चन आ जाते हैं कि किन को अयोगवाह कहते हैं, किन को अनुस्वार कहते हैं, किन को अंतस्थ कहते हैं, घोष का अर्थ क्या है। तो इसीलिए मैंने आपको डिफिनीशन से समझाया है। तो लिखा है किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है। तो क्या है, स्वर के बाद आने वाली नासिकत्व ध्वनि को क्या कहते हैं हम लोग? अनुस्वार कहते हैं। मतलब जो हमारे स्वर के बाद नासिका से बोली जाती है उनको क्या कहते हैं हम लोग? अनुस्वार कहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। लिखा है ओ और ओ, ओ और औ किस प्रकार के वर्ण हैं?
ओ और औ किस प्रकार के वर्ण हैं, तो उनको क्या कहते हैं? कंठोष्ठ। क्यों? क्योंकि जो ओ है हमारा उ, ओ, आ, धन, उ से मिलकर बना होता है, इनको क्या कहते हैं? कंठोष्ठ, क्योंकि कंठ धन ओष्ठ। अब हम लोग बात करते हैं हिंदी वर्णमाला में वर्ण कितने हैं, तो वो कितने हैं हमारे? बावन। कितने हैं हमारे? बावन। देखिए ये क्वेश्चन दो बार आ चुका है। अब हम लोग आगे बात करते हैं तो लिखा हुआ है आपका स्वर ध्वनियाँ, स्वर एवं स्वर ध्वनि के प्रकार क्या हैं। स्वर ध्वनि के प्रकार क्या हैं, मतलब कि स्वर ध्वनि के प्रकार। देखिए देखिए जो हमारे स्वर हैं, इनके तीन पार्ट पढ़ाए थे मैंने आपको, एक ह्रस्व पढ़ाया था, एक दीर्घ पढ़ाया था और तीसरा क्या था? लुप्त। लुप्त मतलब वो थे जिनको बोलने के बाद जिनमें गूंज उत्पन्न होती, जिनको अगर हम बोलें तो थोड़ी देर तक गूंज उत्पन्न होती है, वो हो गए। उसके बाद ह्रस्व में कौन सा आ गया? ह्रस्व में आपका आ गया छोटा आ, छोटी ई, छोटा ऊ, ये आ गए। और दीर्घ में क्या आ गए आपके? बड़ा आ, बड़ी ई, बड़े ऊ, ठीक है, तो ये आ गए। तो ये हमारे क्या हो गए? स्वर ध्वनियाँ हो गई। अब हम आगे बात करें तो लिखा हुआ है आधुनिक व्याकरण की दृष्टि से बा वर्ण का वैशिष्ट्य क्या है। बा वर्ण का वैशिष्ट्य क्या है, तो आप ध्यान से देखिए, लिखा है ओष्ठ, स्पर्श, अल्प प्राण, अघोष और निर्नासिक। देखिए निर्नुनासिक तो सही है क्योंकि बा जो है हमारा नासिका से नहीं बोला जाता है, तो ये देखो निर्नुनासिक जो है ये चारों ऑप्शन में है, इसलिए इसका, इसको हम काट देंगे, बिल्कुल नहीं मानेंगे। अब हम देखते हैं कि हमको अघोष और घोष में जानना है, तो बा को जब हम लोग बोलते हैं तो ये एक प्रकार का घोष वर्ण है। क्या है? घोष, क्योंकि बा में, घोष में हम लोग दूसरा मानते हैं, ठीक है। और ये पा फा बा, पा फा बा और तीसरा, मतलब पहला और तीसरा मानते हैं, तो ये हमारा बा जो है ये तीसरा वर्ण है। क्या है? तीसरा। उसके बाद बात करते हैं द्योष्ठ। देखिए लिखा है द्योष्ठ और स्पर्श और अल्प प्राण, तो हमारे हिसाब से हमें बी ऑप्शन के आसार ज़्यादा लग रहे हैं। अब हम लोग आगे बात करते हैं, लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से अर्धस्वर कहलाता है। क्या अर्धस्वर क्या कहलाता है? अर्धस्वर में आपका आता है या, इकलौता है यही जो कि आपका क्या कहलाता है? अर्धस्वर। रा स्वर क्या कहलाता है? रा को हम लोग क्या कहते हैं? पार्श्विक। रा को हम लोग क्या कहते हैं? सॉरी, रा को हम लोग कहते हैं लुंठित और ला को क्या कहते हैं? पार्श्विक। कल मैंने आपको एक ट्रिक भी बताई थी कि ला को हम लोग पार्श्विक बोलेंगे और रा को क्या बोलेंगे? लुंठित बोलेंगे। अब हम लोग बात करते हैं महाप्राण ध्वनियाँ।
जो है व्यंजन वर्ग से किससे संबंधित है? तो महाप्राण ध्वनियाँ जो हैं वो व्यंजन वर्ग से किससे संबंधित हैं? वो हैं हमारे दूसरा दूसरा और चौथे ऑप्शन से। किसे? दूसरे और चौथे ऑप्शन से। अगर हम बात करें भाषा की सार्थकतम लघुत्तम मतलब कि सबसे छोटी इकाई कौन सी है, तो वो क्या है? ध्वनि। देखिए शब्द तो है, लेकिन अगर ऑप्शन में आपका ध्वनि दिया है ऑप्शन, तो आपकी ध्वनि सबसे छोटी होगी, फिर शब्द हमारी सेकंड नंबर पे आ जाएगी। अब हम लोग आगे बात करते हैं तो लिखा हुआ है इनमें से कौन सा व्यंजन जो है अल्प प्राण है। क्या है? इनमें से कौन सा व्यंजन कौन सा है अल्प प्राण है, तो हम लोग च ऑप्शन में टिक करेंगे। मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ। इसके बाद हम लोग बात करते हैं इनमें से कौन सा वर्ण स्पर्श व्यंजन नहीं है। इसमें से कौन सा वर्ण जो है स्पर्श व्यंजन नहीं है, तो इसमें हम लोग या पर टिक करेंगे कि या जो है हमारा स्पर्श व्यंजन बिल्कुल भी नहीं है। अब चलिए आगे बात कर लेते हैं। लिखा है निम्नलिखित में से कंठ ध्वनियाँ कौन सी हैं। देखिए कंठ मतलब जो हम कंठ से बोलते हैं, तो हमारा का और खा जो है हमारी कंठ ध्वनियाँ है। ठीक है, अब इसमें भी लिखा है वर्णमाला किसे कहते हैं, तो वर्णों के व्यवस्थित समूह को क्या कहते हैं, वर्णमाला कहते हैं। लिखा हुआ है हिंदी में जो हम शाह है इसको किस उससे बोलते हैं, किसका उच्चारण स्थान क्या है, तो क्या है तालत्व। इसका उच्चारण स्थान क्या है, तालत्व है। उसके बाद लिखा हुआ है कौन वर्ण ओष्ठ नहीं है, तो ओष्ठ कौन सा नहीं है, देखिए उ है, ओ उ है और पा वर्ग के जितने भी हैं ये कितने हैं, ये क्या है, ओष्ठ हैं। तो आ वर्ग नहीं है क्योंकि ये क्या है, ये कंठ है। अब आगे बात करते हैं, अब अगर हम आगे बात करते हैं तो लिखा हुआ है आपका अल्प प्राण जो ध्वनियाँ का समूह होता है वो कौन सा है, तो इसमें हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, डी ऑप्शन, चा छा जा और उस जा या, ये जो है हमारे ये ऑप्शन सही होंगे। अब हम आगे बात करते हैं, लिखा हुआ है वर्ण, लिखा हुआ है वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता है। क्या नहीं होता है, तो देखिए दो ऑप्शन तो आपको सही से दिख नहीं रहे हैं, एक में लिखा है जाति और एक में लिखा हुआ है, इसमें मुझे एक में रंग लिखा है, एक में लिखा है रंग, एक में लिखा है जाति और एक में लिखा है आकाश और एक में लिखा है अक्षर। तो वर्ण का अर्थ क्या नहीं होता है, आकाश। आकाश को हम लोग इसलिए मान सकते हैं क्योंकि अक्षर, रंग, जाति जो है ये कुछ रिलेटेड है और आकाश जो है सबसे अलग है। इसके बाद करते हैं कौन सा वर्ण घोष नहीं है, तो कौन सा वर्ण घोष नहीं है, इसमें हम लोग ता वर्ग को लिखेंगे। और ये चीज़ आपको मैं बहुत बार बता चुकी हूँ, इसके पहले भी एग्जाम्पल यही आ सकते हैं। उसके बाद लिखा हुआ है कि अनुस्वार कौन सी ध्वनियाँ हैं, तो स्वर के बाद आने वाली नासिका ध्वनि को क्या कहते हैं। देखिए आर टीईटी में पूछा गया है, ये देखिए। तो मैं कुछ भी बिल्कुल भी बना के आपको नहीं बता रही हूँ कि पेपर में नहीं आया है, फिर भी मैं आपसे बोल रही हूँ। इसके बाद आपका लिखा हुआ है री। री स्वर नहीं है, किसमें नहीं है? रिवाज में नहीं है। आपको लग रहा होगा क्योंकि सब में ये लगी हुई है नीचे और सिर्फ और सिर्फ रिवाज में नहीं लगी है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं निम्नलिखित में दंतत्व वर्ण कौन सा नहीं है। तो जो हमारा ता है, ये क्या है? ये दंत वर्ण नहीं है। ये मैं आपको अपने पीछे वाले उसमें बता चुकी हूँ। तो I hope guys कि आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। अब हम लोग कुछ आपका लास्ट एग्जाम्पल बचे हुए हैं कुछ, जिसमें से थोड़ा सा बात कर लेते हैं हम लोग इसके बारे में। लिखा हुआ है घा का उच्चारण स्थान क्या होता है, तो मैंने आपको बताया है कि कंठ होता है घा का उच्चारण स्थान। इसके बारे में बात करते हैं कि हिंदी शब्दकोश के अनुसार संतान, सकल, सचल एवं सक्षम शब्दों का सही क्रम क्या है। ठीक है, तो इसमें इसको मैं इसको मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि किस हिसाब से आपका संतान, सकल, सक्षम और सचल को बताया गया है। फिलहाल के लिए आपका ये डी ऑप्शन जो है ये सही है। इसको हम लोग, ये जो जैसे आपका लिखा हुआ है संतान, इसको हम लोग सुव्यवस्थित करके बांटते हैं। जैसे मैंने बताया था कि अगर हम सा को लिखें तो इसको लिख सकते हैं सा और फिर आ, तो कुछ इसी प्रकार से इसको बांटा गया है और उसके बाद हमारा ऑप्शन सही होगा। तो ये इम्पॉर्टेंट है, इसलिए मैं इसके लिए एक अलग से वीडियो लेकर आऊँगी जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि इस शब्द और अक्षर की ध्वनियाँ किस प्रकार से बांटी जाती हैं। फिर आपका लिखा हुआ है निम्नलिखित में से।